हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ में Palak Paneer Paratha और उसके साथ ही सौंधी सी चटनी बनाने की रेसिपी, जिसे आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा टेस्टी कॉम्बिनेशन है और बहुत ही मज़े का लगता है। तो एक बार नाश्ते पे ये हेल्दी पराठा ज़रूर बनाइएगा। चलिए कैसे बनाना है सीख लेते हैं। सबसे पहले मैंने पानी गर्म करने को रखा हुआ है और जैसे ही पानी में बॉयल आ गया है, मैं इसमें हैंडफुल ऑफ पालक ले रही हूँ। ये फ्रेश पालक है, इनको मैंने वॉश कर कर यहाँ पे डाला है और जैसे ही डाला वैसे फ्लेम ऑफ कर दिया है। एक मिनट इस पानी में रहने दिया है और अब इसी पानी से हमें इसको निकाल लेना है और इधर हमें ठंडे पानी में इसको डाल देना है। तो बेसिकली ये जो प्रोसेस हो रहा है इसे ब्लांचिंग प्रोसेस कहते हैं और इस तरह से पालक को हमें ब्लांच कर लेना है। और अब इसकी वजह से इसका कलर बहुत अच्छा ग्रीन आएगा और पराठे का कलर बहुत प्यारा आएगा। तो हेल्दी पराठे बनाने हैं तो ये प्रोसेस ज़रूर कर लीजिएगा। अभी इसमें हमें लहसुन लेनी है तीन चार पीस और तीन चार पीस हरी मिर्चें लेनी है और इसको इसमें डालकर ग्राइंडर जार में डालकर इसे ब्लेंड कर कर पेस्ट बना लेना है। अब मैंने दो कप गेहूँ का आटा लिया हुआ है, इसमें मैं वन टीस्पून नमक ऐड कर रही हूँ। इसी के साथ मैं इसमें वन टेबल स्पून घी या ऑयल ऐड कर रही हूँ और अब मैं इसमें हमारा ये जो तैयार किया हुआ ग्रीन पेस्ट था पालक का ना, वो डाल दे रही हूँ। ये सारा हमें बिल्कुल अच्छे से इसमें डाल देना है और डालने के बाद में हाथों से इसे बिल्कुल अच्छे से मिलाना है और मिक्स कर देना है। जैसे जैसे पालक का प्यूरे इसमें मिल जाएगा, पूरा पूरा कलर जो है डो का वो ग्रीन हो जाएगा। और लगातार इसको अच्छे से मिलाते रहें। यहाँ पे आपको पानी एहतियात से डालना है। अगर आपका पालक का प्यूरी थोड़ा ज़्यादा पतला हो गया है तो इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं लगेगा, लेकिन इस तरह से पानी डालिएगा कि पालक का प्यूरी पूरा यूज़ हो जाए। पानी अगर आपको ज़रूरत लगे तो थोड़ा छींटा लगा सकते हैं और छिड़क कर इसको गूँथ सकते हैं। प्यूरी ज़्यादा नहीं कर लीजिएगा, जितना डो है उस हिसाब से रखिएगा। और अब यहाँ पे जो गाढ़ा पेस्ट तैयार किया था हमने पालक प्यूरी का, उससे डो रेडी हो गया है। इसे ढक कर हमें दस मिनट के लिए साइड पे रख देना है। नेक्स्ट स्टेप में मैंने एक फ्राइंग पैन ली है जिसमें मैं वन टेबल स्पून ऑयल डाल रही हूँ। बहुत थोड़ा सा ऑयल चाहिए होगा यहाँ पे। इसी के साथ वन टीस्पून साबुत ज़ीरा डाला है मैंने और जैसे ही ज़ीरा क्रैकल हो जाएगा इसमें हमें अदरक डालना है। तो ग्रेट किया हुआ अदरक एक इंच का टुकड़ा मैंने लिया था जिसको मैंने ग्रेट कर कर यहाँ पे डाला है। अदरक का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है तो ज़रूर डालिएगा। और इसी के साथ मैं इसमें दो पीस हरी मिर्चें भी डाल रही हूँ बारीक चॉप कर कर। इसी के साथ मैं इसमें एक प्याज ऐड करूँगी, मीडियम साइज़ की प्याज थी जिसको मैंने रफली चॉप कर कर डाला है। फ्लेम हाई रखेंगे और जब तक प्याज थोड़ी ब्राउन नहीं हो जाए ना तब तक इसको फ्राई कर लीजिए। अगर ऑयल कम डालेंगे तो प्याज ब्राउन तो नहीं हो पाएगी, हल्की सी कैरमलाइज होगी। तो यहाँ पे देखें उसी तरह का प्याज कैरमलाइज होने लगा है क्योंकि मैंने तेल कम डालकर इसको फ्राई किया है। तो अभी इसी पॉइंट पे मैं इसमें नमक डाल रही हूँ। नमक one teaspoon, chilli flakes half teaspoon, भुना कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर हाफ टी स्पून और इसी के साथ इन मसालों को डालकर हमें हल्का सा फ्लेम लो रख कर डालना है और अब इसको अच्छे से मिला देना है। फ्लेम हाई पे मसाले बिल्कुल मत डालिएगा।
और अब इसमें हमें लेना है पनीर, क्योंकि मैं ये हेल्दी पराठा बना रही हूँ पालक और पनीर के कॉम्बिनेशन से। तो पालक से हमने डो तैयार किया हुआ है और इसकी स्टफिंग है हमारे पनीर की, जिसको मैंने कुछ मसाले डालकर हल्का सा टॉस करके बनाया है, जिससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और ये पनीर पराठा बहुत ही टेस्टी बनता है। तो यहाँ पर देखिए पनीर को हमें एक दो मिनट तक इसमें मिला लेना है, फ्लेम ऑफ़ कर कर इसको साइड पर कर लेना है। ये स्टफिंग रेडी हो गई है। नेक्स्ट स्टेप में वापस से मैंने एक फ्राइंग पैन ली है, जिसमें मैंने फिर से तेल डाला है एक बड़े चम्मच। इसमें मैं दो लाल सूखी हुई मिर्च डाल रही हूँ, तीन चार पीस लहसुन की कलियाँ डाली हैं और फ्लेम हाई कर कर इसको मैं हल्का सा फ्राई कर लेती हूँ। इस तरह से फ्राई करने से मिर्च भी हल्की भुन जाएगी और सौंधे से खुशबू आने लगेगी और लहसुन का भी फ्लेवर चेंज हो जाएगा और कलर गोल्डन ब्राउन हो जाएगा। इसी पॉइंट पर मैं इसमें एक टेबल स्पून चना दाल और एक टेबल स्पून डाल रही हूँ उड़द दाल। ये दोनों डालकर मैं चटनी बना रही हूँ जो कि बहुत सौंधी चटनी बनती है और ये सौंधी चटनी इस पराठे के साथ में बहुत टेस्टी लगती है। तो एक बार ज़रूर ट्राई कर कर देखिएगा। और अब यहाँ पे इसी के साथ जब ये भुन रहे हैं तो इसमें मैंने थ्री टेबल स्पून मूंगफली डाली है। कटोरी से नाप कर भी आप मेजर कर कर डाल सकते हैं। जितना जितना रहेगा मूंगफली उससे थोड़ी ज़्यादा रहेगी। और अब यहाँ पे इसे भी डालकर हमें हल्का सा फ्राई कर लेना है। फ्लेम हाई रखिएगा और इसको लगातार भूनते जाइए। इस तरह से भूनने से मूंगफली खुलने लगती है, इसका जो दाना है वो खुलने लगता है और ये अच्छा ब्राउन होता है। इसी पॉइंट पे मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटे चम्मच साबुत ज़ीरा, एक छोटे चम्मच राई और साथ ही मैं इसमें कुछ कड़ी पत्ते डाल रही हूँ। इनको भी फ्लेम हाई कर कर हमें लगातार से भून लेना है जब तक कि सारी चीज़ें गोल्डन नहीं हो जाए। लहसुन का कलर, क्योंकि हमने सभी चीज़ें एक साथ डाली हैं तो एक साथ ही ये गोल्डन ब्राउन होगा जैसा कि आप देख सकते हैं। तो अब ये गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, जब ये थोड़े ठंडे हो जाएँ तो इनको ग्राइंडर जार में हमें डालना है और डालकर इसको ब्लेंड कर लेना है। ये देखिए मैंने ब्लेंड कर लिया है, पहले पाउडर कर लिया है, पहले सारी चीज़ों को ड्राई ग्राइंड कर कर। इससे क्या होता है ना कि ये बहुत अच्छे से पिस जाते हैं और अब इस तरह से इसको स्पून से मिक्स कर लीजिए और अब इसमें कुछ और चीज़ें डालिए। तो इस तरह से जब ये एक बार ग्राइंड हो गई है तो अब हमें इसमें डालना है नमक, जो कि मैंने नहीं डाली थी। तो यहीं पे डालूँगी मैं तकरीबन हाफ़ टी स्पून से वन टीस्पून नमक डालिए और हाफ़ लेमन जूस डालिए। अगर आपके पास में इमली है तो वो भी डाल सकते हैं इमली का पल्प। और अब इसमें हमें थोड़ा पानी डालना है और पानी तकरीबन आधे कप से थ्री फोर्थ कप तक पानी लग जाता है और पानी डालकर अब हमें इसको ब्लेंड कर लेना है और ब्लेंड कर कर बिल्कुल बारीक सा पेस्ट बना लेना है। अगर ज़रूरत लगेगा थोड़ा पानी और डाल लीजिएगा और डालकर इस तरह की हमें सौंधी सी ये चटनी बनकर हमारी तैयार हो गई है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, बहुत चटपटी है और बहुत सौंधी है और इस पराठे के साथ में बहुत अच्छी लगेगी, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। नेक्स्ट स्टेप में आते हैं हम अपनी डो की तरफ जो कि बहुत अच्छा रेस्ट हो चुका है, ये देखें। तो दोबारा से पंच लगाकर हमें इसको गूँथ लेना है और ये आप इस एक बार ना नाश्ते पे ये पराठा ज़रूर बनाइएगा क्योंकि इसमें पालक की रिचनेस है, हेल्दी है, बहुत अच्छा सा बनेगा ये।
और बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आएगा। देखिए, इस तरह की सबसे पहले हमें लोइयाँ बना लेनी है। तो सारे डो से मैंने टोटल ग्यारह बारह लोइयाँ बनाकर तैयार कर ली हैं। एक ही साथ मैंने सारे बना लिया है। और अब यहाँ पे जो स्टफिंग थी ना, वो हमारी ठंडी हो चुकी है। तो जब ठंडी हो जाए ना तो उसको थोड़ा सा क्रम्बल कर लीजिएगा, क्योंकि पनीर है वो आपस में चिपक जाती है ठंडी होने के बाद में। इस तरह से क्रम्बल कर लें और अब इसको बेल लेना है, जो हमने लोई बड़ी की थी तो उसको बड़ा चपाती जैसा बेल लीजिए। बीचों बीच सेंटर में हमें हमारी स्टफिंग जो हमने क्रम्बल कर कर रखी है, वो डालनी है। तो जितना आपको लग रहा है एक से दो बड़े चम्मच आप स्टफिंग डालिए बीचों बीच और अब इसको स्क्वायर फोल्ड कर लीजिए। तो इस तरह से पालक का हम स्क्वायर पराठा बना रहे हैं फ्रेंड्स, क्योंकि लुक भी बहुत अच्छा आता है और स्क्वायर पराठा बनाने की सबसे बड़ी खासियत ये है ना कि इसमें स्टफिंग जो है अनइवन सा डिवाइड नहीं होता। कॉर्नर्स पे भी जाता है, किनारों किनारों पे स्टफिंग भरा हुआ होता है और बहुत अच्छा भरा भरा फुल पराठा बनकर तैयार होता है स्टफिंग वाला। तो एक बार इस तरह से स्क्वायर पराठा बनाकर देखिएगा, आपको भी अच्छा लगेगा। लुक भी अच्छा है, राउंड के अलावा कुछ अलग सा है, नया सा है और बनता भी बहुत अच्छा है। तो ये देखें, अब इसको हमें फाइनली बड़ा कर कर बेल लेना है। तो इस तरह से फ्लावर लगाकर सूखा हमें इसको स्क्वायर बेल लेना है। तो स्क्वायर पराठा रेडी हो गया है। अभी हमें गर्मा गर्म तवे पे इसको तवे को गर्म कर कर ये पराठा डालना है। तीस चालीस सेकेंड वेट करना है, इसकी साइड चेंज करनी है और अब इसके ऊपर हमें ऑयल या घी लगाना है, जो आपको अच्छा लगता है वो डालकर इसको सेक सकते हैं। ये देखिए हल्का हल्का दोनों तरफ़ पहले लगाकर सेक लीजिए और जिस तरह से मैं वीडियो में दिखा रही हूँ फ्रेंड्स, बिल्कुल ऐसे ही फॉलो कीजिएगा तो आपका पराठा बिल्कुल अच्छा बनेगा, फटेगा भी नहीं कहीं पर से और फुला फुला सा पराठा बनेगा, साथ में क्रिस्पी भी बनता है। तो एक बार ये देखें, जैसे मैं वीडियो में बता रही हूँ ना फ्रेंड्स, अगर सेम ऐसी डिटो रेसिपी फॉलो करेंगे तो आपके भी बहुत ही बेहतरीन पराठे बनेंगे और नाश्ते में आप इसको बनाएँगे, सभी को बहुत अच्छा लगेगा, सब शौक से खाएँगे। तो ये देखिए, पहला पराठा हमारा तैयार हो गया है, बिल्कुल फुला फुला सा क्रिस्पी पराठा बनकर तैयार हुआ है। इसी तरह से एक दो मैं आपको और दिखाती हूँ, बस पराठे को डालिए, फ्लेम तवे का बिल्कुल अच्छा रखिएगा, ज़्यादा ना गर्म ना ज़्यादा ठंडा रखिएगा, मीडियम तो करना नहीं है, फ्लेम हाई रखिएगा और बस इसको अच्छे से डालकर वैसे ही चेंज करें इसकी साइड और फिर ऑयल या घी लगाकर इसको सेक लीजिए दोनों तरफ़ दबा दबा कर। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने आपको परफेक्ट पराठा बनाने का तरीका बताया है। स्क्वायर बनाएँगे तो ये कहीं पर से फटेगा भी नहीं और बहुत अच्छा फुला फुला सा बनता है। तो एक बार मेरे मेथड से ये पराठा ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको चटनी खानी पसंद है ना फ्रेंड्स, तो आप मेरी चटनी जो मैंने बनाई है बिल्कुल सौंधी सी टेस्टी सी चटनी है, क्योंकि उसमें भुने हुए चने और बादाम का बहुत अच्छा फ्लेवर है। तो एक बार आप ये चटनी बनाकर इस पराठे के साथ में देखिएगा, दोनों का कॉम्बिनेशन आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो मैंने तो साथ में टमाटो केचप भी रखा है कि अगर आप चटनी नहीं ट्राई कर रहे हो तो आप टमाटो केचप के साथ में इस पराठे को खा सकते हैं या बच्चे खा सकते हैं, बहुत शौक से खाएँगे। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये पराठा। तो ये ईजी ब्रेकफास्ट रेसिपी कैसी लगी आपको मुझे ज़रूर बताइएगा, एक बार ट्राई कीजिए और ये पालक पनीर का पराठा कैसा बना मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। इस तरह के पराठे और भी मेरे चैनल पे हैं, तो अगर आपने नहीं देखे तो जाकर देख सकते हैं, उम्मीद आपको पसंद आएगा।
तो रेसिपी को प्लीज़ एक बार लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। रेसिपी ट्राई कीजिएगा, फॉलो कीजिएगा और नोटिफिकेशन आइकन ज़रूर क्लिक कीजिएगा। उससे मेरे वीडियो की सारे लेटेस्ट अपडेट, सारी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुँचेगी। तो चलें फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट टाइम एक नई धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी लेकर। तब तक अपना और अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, दुआओं में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.